हेलो फ्रेंड्स, मैं कुंदन कुमार आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Villagers concept में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो Eduteria के तरफ से जो अर्द्धवार्षिकी current affairs 2023 में जो नया बुक निकाला गया है, जिसमें कि जनवरी 2023 से लेकर जून 2023 तक जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकता था वो सारे के सारे इसमें शामिल है। और इसमें टोटल 12 सेट एमसीक्यूज का दिया हुआ है, जिसमें कि हम लोग 10 सेट जो है 10 Practice Set कवर कर चुके हैं। आज के Practice Set जो है हम लोग देखेंगे टोटल Practice Set नंबर 11 और 12 दोनों को, जिसमें कि टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, 50-50 क्वेश्चन करके। इससे पहले हम लोग 4 वीडियो इस पर बनाए हैं, जिसमें कि Practice Set 10 तक कवर किया हुआ है। तो उस चारों वीडियो को अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग देख लीजिए, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाके आप लोग देख सकते हैं। अगर उस चारों वीडियो का आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो हमारे telegram channel Villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में उसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं Practice Set 11 का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि केंद्रीय बजट 2023-24 को वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन द्वारा संसद में कब पेश किया गया? तो ये पेश किया गया 1 फरवरी 2023 को। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, कह रहा है कि केंद्रीय बजट 2023-24 का बजट आकार कितना है? तो इसका सही आंसर है पैंतालीस लाख तीन हज़ार संतानवे करोड़। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है question number 3। Question number 3 में है कि वित्त वर्ष 2023-24 में राजस्व खर्च का कितना बजट अनुमान लगाया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number A. Option number A जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 कि वित्त वर्ष 2023-24 में राजस्व प्राप्ति का कितना बजट अनुमान लगाया गया? तो सही आंसर हो जाएगा option number B. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 कि बजट 2023-24 में 7 प्राथमिकताएं अपनाई गई है, जिसे क्या नाम दिया गया है? तो इसे जो नाम दिया गया है वो है सप्तऋषि। सप्तऋषि इसका नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 6। Question number 6 में है कि निम्नलिखित में से बजट 2023-24 के सात प्राथमिकताएं से संबंधित है क्या? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1 2 3 4 5 6 सब के सब जो 5 6 तक जो है सही है। यानी कि 1 में है समावेशी विकास, 2 में है हरित विकास, 3 में अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना, 4 में है सक्षमता को सामने लाना, 5 में है वित्तीय क्षेत्र और 6 में है अवसंरचना एवं निवेश। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, उसमें दिया हुआ है कि इस बजट के अनुसार भारत सरकार ने किस वर्ष तक स्किल सेल, सिकल सेल एनीमिया का उन्मूलन करने का लक्ष्य रखा है? इसका सही आंसर है दो तक। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट की निम्नलिखित में से किस योजना की शुरुआत की घोषणा केंद्रीय बजट 2023-24 में की गई है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से सभी। ए में ई न्यायालय परियोजना चरण थ्री, बी में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 और सी में है अमृत धरोहर स्कीम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इनमें से एक से अधिक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। दिया हुआ है कि उच्च गुणवत्ता वाली बागवानी फसल उत्पादन के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की घोषणा बजट 2023-24 में की गई है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आत्मनिर्भर बागवानी स्वच्छ पौधा कार्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में है निम्नलिखित में से कौन से कथन की चर्चा बजट भाषण 2023-24 में की गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से एक से अधिक, यानी कि ए में है पीएम सुरक्षा बीमा योजना और पीएम पीएम जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत 44.6 करोड़ लोगों को बीमा कवरेज दिया गया। बी में है कि उज्ज्वल योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए और सी में है सैंतालीस पॉइंट आठ करोड़ प्रधानमंत्री जनधन बैंक खाते खोले गए। तो उस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी जो है इनमें से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है कि बजट 2023-24 के अनुसार नई व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था में स्लैबों की संख्या छः से घटाकर कितनी कर दी गई है? तो वो कर दी गई है पाँच। कितनी कर दी गई है? पाँच कर दी गई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में है कि बजट 2023-24 में शहरी अवसंरचना विकास निधि यानी कि यूआईडीएफ की स्थापना की बात की गई है। इस निधि का प्रबंधन किस बैंक द्वारा किया जाएगा? तो इसका प्रबंधन किया जाएगा आपका राष्ट्रीय आवास बैंक से। राष्ट्रीय आवास बैंक इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर में है कि इस बजट के अनुसार फाइव जी सेवाओं पर आधारित एप्लीकेशन विकसित करने के लिए कितने लैब्स स्थापित किए जाएंगे? तो ये लैब्स स्थापित किए जाएंगे टोटल एक सौ, टोटल एक सौ लैब्स जो है वो स्थापित किए जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह में है कि सरकार अगले तीन वर्षों में कितने किसानों को प्राकृतिक खेती अपनाने के लिए प्रोत्साहित करेगी और उनकी सहायता करेगी? तो ये करेगी एक करोड़ किसान को। कितना? एक करोड़ किसान को। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर में है कि कुशल युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय अवसर उपलब्ध कराने के लिए सरकार ने कितने स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित करने की घोषणा बजट 2023-24 में की? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी तीस। तीस इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह में है कि भारत को मोटे अनाज यानी कि श्री अन्न के लिए वैश्विक केंद्र बनाने के उद्देश्य से किस उत्कृष्टता केंद्र को बढ़ावा दिए जाने की घोषणा सरकार ने बजट 2023-24 में की? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारतीय मोटा अनाज या बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद।
उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह में है, बजट 2023-24 से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो ये कथन है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से एक से अधिक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में है कि आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तर्ज पर सरकार कितने प्रखंडों को शामिल करके आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी? तो इसका जो सही आंसर वो है आपको 500, 500 इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में है कि केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार सरकार ने देश के शीर्ष शैक्षिक संस्थानों में कितने कृत्रिम बुद्धिमत्ता उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है तीन। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि थ्री। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस कि बजट में चर्चा किया गया आई गोट कर्मयोगी क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एकीकृत ऑनलाइन प्रशिक्षण मंच। एकीकृत ऑनलाइन प्रशिक्षण मंच इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस में दिया है कि वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए रेलवे का पूंजीगत परिव्यय कितना रखा गया है? तो वो रखा गया है आपका 2.4 लाख करोड़, यानी कि 2.4 लाख करोड़ इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 में है सरकार द्वारा कारोबारी सुगमता को बढ़ावा देने के लिए बजट 2023-24 में निम्न में से क्या निर्णय लिया गया है? तो वो निर्णय लिया गया ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से एक से अधिक। ए में दिया हुआ है उनचालीस हज़ार से अधिक अनु अनुपालनों को कम करना, बी में है कि चौंतीस सौ से अधिक विधिक उपबंधों को अपराध की श्रेणी से हटाया जाना, और सी में है जन विश्वास विधेयक संसद में पेश करना, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इनमें से एक से अधिक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, पशुपालन, डेयरी एवं मत्स्य पालन क्षेत्रों के लिए केंद्रीय बजट 2023-24 में कुल ऋण का लक्ष्य कितना निर्धारित किया गया है? तो वो निर्धारित किया गया है 20 लाख करोड़। 20 लाख करोड़ इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में है कि बजट भाषण 2023-24 में पीवीजीटी विकास मिशन की चर्चा की गई, यह किस वर्ग के सर्वांगीण विकास हेतु समर्पित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, संवेदनशील जनजातीय समूह। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में है कि केंद्रीय बजट के अनुसार राज्यों को जीएसडीपी के कितने प्रतिशत राजकोषीय घाटे के अनुमानित होगी, अनुमति होगी, सॉरी अनुमति होगी। इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी 3.5 परसेंट, three point five percent इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, उसमें है कि बजट के अनुसार किस क्षेत्र के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया जाएगा? तो वो किया जाएगा कृषि के लिए, कृषि के लिए किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन श्री अन्न से संबंधित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारत श्री अन्न का सबसे बड़ा निर्यातक है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 कि बजट में चर्चा किया गया मिष्टी पहल किससे संबंधित है? तो वो संबंधित आपके तटीय रेखा पर मैंग्रोव पौधारोपण संबंधित। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। और अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर कि केंद्रीय बजट 2023-24 में किस योजना पर बजट आवंटन छियासठ प्रतिशत से बढ़ाकर उन्यासी हज़ार करोड़ से अधिक कर दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीस नंबर कि वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए राजस्व घाटा कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो ये अनुमानित है 2.9 प्रतिशत, यानी कि 2.9 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है इकतीस नंबर कि वित्त वर्ष 2023-24 के लिए राजकोषीय घाटा का कितना बजट अनुमान लगाया गया है? तो ये लगाया गया है यानी कि option number A, option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बत्तीस कि वित्त वर्ष 2023-24 के लिए प्राथमिक घाटा का कितना अनुमान लगाया गया है? तो ये लगाया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से एक से अधिक, और ये हो जाएगा आपका ए और सी दोनों इसका आंसर हो जाएगा। ए और सी दोनों इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतीस। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में है कि केंद्रीय बजट के अनुसार कितने नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे? नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। तो सही आंसर है आपका total one seven one fifty seven, एक सौ संतावन, एक सौ संतावन नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर कि वित्त वर्ष 2023-24 के लिए कितना पूंजीगत खर्च का बजट अनुमान लगाया गया है? तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है question number thirty five. Question number thirty five में है कि वित्त वर्ष 2023-24 के लिए कितना पूंजीगत प्राप्तियां का बजट अनुमान लगाया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six में है कि अमृतकाल Bharat at the rate hundred तक की यात्रा के दौरान निम्न में से कौन से चार मौके रूपांतरकारी हो सकते हैं? ये है आपका option number option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यानी कि तीन, चार, पाँच और छः ऑप्शन में जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतीस। क्वेश्चन नंबर सैंतीस में है कि बजट के अनुसार क्षेत्रीय हवाई कनेक्टिविटी में सुधार लाने के लिए कितने हवाई अड्डों का पुनरुद्धार किया जाएगा? तो ये किया जाएगा टोटल पचास, टोटल पचास हवाई अड्डों का क्या किया जाएगा? पुनरुद्धार किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर है, राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन के मदद से 2030 तक कितना मिलियन मीट्रिक टन वार्षिक उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है? तो ये लक्ष्य रखा गया है पाँच मिलियन मीट्रिक टन का।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनचालीस। क्वेश्चन नंबर उनचालीस में है, रासायनिक उर्वरकों की जगह वैकल्पिक उर्वरकों उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की जाएगी? तो उस योजना का नाम है पीएम पीएम प्रणाम। पीएम प्रणाम इस, उस योजना का नाम है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के उद्देश्य से गोवर्धन योजना के तहत कितने नए अपशिष्ट से आमदनी संयंत्र स्थापित किए जाएंगे? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 500 इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार अगले तीन वर्षों तक किस योजना के तहत सरकार आर्द्र भूमि तथा जैव विविधता को बढ़ावा देगी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अमृत धरोहर योजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बयालीस। क्वेश्चन नंबर बयालीस में दिया हुआ है, बजट में चर्चा किया गया स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म का लक्ष्य क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से एक से अधिक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। 43 में दिया हुआ है कि चुनौती मोड के माध्यम से चुने जाने वाले कितने पर्यटन गंतव्यों को घरेलू और विदेशी पर्यटकों के लिए एक संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 50। 50 इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 44 नंबर है, पर्यटन से संबंधित किसकी चर्चा केंद्रीय बजट 2023-24 में की गई? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से एक से अधिक, यानी कि सभी। देखो अपना देश पहल, बी में है स्वदेश दर्शन योजना और सी में है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। तो सबके सब जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 में है, आज़ादी का अमृत महोत्सव के स्मरण स्वरूप अगले दो वर्षों की अवधि मार्च 2025 तक के लिए किस नई लघु बचत योजना की शुरुआत की जाएगी? तो इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी, महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र। महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छियालीस, जल जीवन मिशन के लिए वित्त वर्ष 2023-24 में कितने करोड़ का बजटीय प्रावधान है? तो वो है आपका टोटल सत्तर हज़ार करोड़। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, मनरेगा मनरेगा के लिए वित्त वर्ष 2023-24 में कितने करोड़ का बजटीय प्रावधान है? तो ये है आपका टोटल साठ हज़ार करोड़ का प्रावधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। 48 में दिया हुआ है, सरकार का लक्ष्य वर्ष 2025 तक स्वास्थ्य पर जीडीपी का कितना प्रतिशत खर्च करना है? तो वो आपका खर्च करना है दो दशमलव पाँच प्रतिशत, यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन उनचास नंबर में है, सरकार सर्वाधिक खर्च किस मद पर, किस मद पर करती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ब्याज अदायगी पर। ब्याज अदायगी पर जो है सरकार सर्वाधिक खर्च करती है। अब आइए Practice Set ग्यारह का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, यानी कि पचासवां क्वेश्चन देखते हैं। पचासवां क्वेश्चन में है कि नई कर व्यवस्था में उच्चतम अधिभार कर को सैंतीस प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है सैंतीस से घटा के पच्चीस प्रतिशत। अगला नेक्स्ट राइट आंसर जो है इसका पच्चीस हो जाए, पच्चीस हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो हम लोग देखेंगे अब Practice Set 12 का पहला क्वेश्चन। Practice Set 12 का जो है पहला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। पहला क्वेश्चन है कि आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार वित्त वर्ष 2023 से 24 के लिए कितना प्रतिशत आर्थिक वृद्धि दर अनुमानित की गई? ये तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 6.0 से 6.8 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में है कि आर्थिक समीक्षा 2022-23 को संसद में कब प्रस्तुत किया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 31 जनवरी 2023 को जो है संसद में प्रस्तुत किया गया था। अगला क्वेश्चन तेईस तीन नंबर है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 के लिए कितना प्रतिशत राजकोषीय घाटा का अनुमान लगाया गया है? तो ये अनुमान लगाया गया है छः दशमलव चार प्रतिशत। छः दशमलव चार प्रतिशत इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है चार नंबर में कि आर्थिक समीक्षा के आधार पर भारत क्रय शक्ति समता यानी कि ट्रिपल पी के अनुसार दुनिया की कौन सी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है? तो यह है आपका ऑप्शन नंबर सी, तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। अगला क्वेश्चन पाँच नंबर में है कि आर्थिक समीक्षा 2022-23 को कुल कितने अध्यायों में बांटा गया है? तो ये बांटा गया है टोटल 12 अध्याय में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार सरकार ने घरेलू आपूर्ति को सुनिश्चित करने और महंगाई रोकने के लिए कौन सी रणनीति अपनाई है? तो वो रणनीति है आपका इनमें से एक से अधिक यानी कि सभी के सभी। ए में है कपास पर सीमा शुल्क माफ़ कर दिया गया, बी में है गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी गई है और सी में है प्रमुख कच्चा माल फेरोनिकल, कोकिंग कोल इत्यादि पर आयात शुल्क को घटाकर शून्य कर दिया गया है। यानी कि उपर्युक्त सभी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन सात नंबर में है, वर्ष 2023 से 27 2027 तक कितने पीएम श्री स्कूलों का निर्माण किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चौदह हज़ार पाँच सौ। चौदह हज़ार पाँच सौ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आठ नंबर में है कि भारत ने गैर जीवाश्म ईंधनों से 40 प्रतिशत अधिष्ठापित बिजली क्षमता का उत्पादन 2023 से पहले ही पूरा कर लिया है, अब इसे बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया है? तो अब कर दिया गया है 50 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ कि अर्थव्यवस्था में कार्बन तीव्रता को कम करने कम, काम कम करने को ध्यान में रखते हुए सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड नवंबर 2022 में जारी किया गया, इसे किस केंद्रीय बजट में लाने की घोषणा की गई थी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 2022-23 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में है कि प्रथम अग्रिम अनुमान 2022-23 के अनुसार कितना मिलियन टन कुल खाद्यान्न का उत्पादित किया गया? सही आंसर है 315.7 मिलियन टन जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर है कि वित्त वर्ष 2021-22 में कृषि और संबद्ध क्षेत्र में कुल कितना प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है? इसका सही आंसर है 3.0 परसेंट, तीन दशमलव तीन दशमलव जीरो परसेंट की वृद्धि देखी गई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत विश्व का कौन सा सबसे बड़ा मोबाइल फ़ोन निर्माता है? तो सही आंसर है दूसरा। दूसरा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा दूसरा, यानी कि आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फ़ोन निर्माता है। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार सबसे ज़्यादा जैविक किसान किस देश में है? सबसे ज़्यादा किस देश में है? तो वो है ऑप्शन नंबर सी भारत में। भारत इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर में है, आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत में वन और वृक्षों के आवरण का कार्बन स्टॉक सबसे अधिक किस राज्य में है? तो वो है अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर है, आर्थिक समीक्षा के अनुसार दिसंबर 2022 के अंत तक भारत के पास कितने बिलियन अमेरिकी डॉलर विदेशी मुद्रा भंडार था? इसका सही आंसर है आपका पाँच सौ बासठ पॉइंट सात बिलियन डॉलर। पाँच सौ बासठ पॉइंट सात बिलियन डॉलर अमेरिकी डॉलर जो है विदेशी मुद्रा भंडार अभी इंडिया के पास है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार भारत दुनिया का कौन सा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार धारक देश है? सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी छठा। छठा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर, आर्थिक समीक्षा के अनुसार सितंबर 2022 के अंत तक भारत पर विदेशी ऋण कितना बिलियन अमेरिकी डॉलर था? इसका जो सही आंसर है, इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 610.5 बिलियन डॉलर। 610.5 बिलियन डॉलर अमेरिकी डॉलर जो है भारत के ऊपर विदेशी ऋण है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में है, वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान देश में कितना विद्युत का उत्पादन हुआ? सही आंसर है 17.2 लाख गीगावाट आवर, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 19 नंबर कि कुल विद्युत उत्पादन में द्वितीय सबसे बड़ा हिस्सा अक्षय ऊर्जा का है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार यह कितना प्रतिशत है? इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी 27.5%, 27.5% राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 20 नंबर, वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान कुल कितना किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों या सड़कों का निर्माण किया गया? वो किया गया है आपका दस हज़ार चार सौ सत्तावन किलोमीटर। कितना? दस हज़ार चार सौ सत्तावन किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 21 नंबर है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार भारत में कुल टेली घनत्व कितना प्रतिशत है? तो वो है आपका चौरासी दशमलव आठ प्रतिशत, eighty four point eight percent इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 में है आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारतीय रेल मार्ग का कुल कितना विस्तार हो चुका है? तो वो है आपका अड़सठ हज़ार इकतीस किलोमीटर। अड़सठ हज़ार इकतीस किलोमीटर इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अब आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं तेईस नंबर, भारतीय रेलवे विश्व का कौन सा सबसे बड़ा नेटवर्क है? तो वो है आपका चौथा। यहाँ पे क्या हो जाएगा? चौथा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस में है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इसका सही आंसर है इनमें से सभी, यानी कि ए में वैक्सीन निर्माण में भारत प्रथम स्थान पर है, बी में है कच्चा इस्पात उत्पादन में भारत दूसरे स्थान पर है और सी में है ऑटोमोबाइल क्षेत्र में भारत तीसरे स्थान पर है। इनमें से सभी के सभी जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में है विश्व बैंक के अनुसार वर्ष 2022 में विश्व में शीर्ष धन प्रेषण प्राप्तकर्ता देश कौन सा है? इसका सही answer option number C Bharat. Bharat इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, आर्थिक समीक्षा के अनुसार अप्रैल से सितंबर 2022 तक भारत एफडीआई टॉप थ्री निवेश करने वाले देश कौन है? सही आंसर हो जाएगा आपका option number A Singapore, Mauritius और यूएई। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27, वित्तीय वर्ष 2022-23 में सबसे ज़्यादा एफडीआई किस क्षेत्र में आया? तो सही आंसर हो जाएगा आपका कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के क्षेत्र में जो है सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 है, आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में कितना प्रतिशत जीडीपी में वृद्धि का अनुमान लगाया गया है? सही आंसर हो जाएगा सात दशमलव जीरो परसेंट। सात दशमलव जीरो परसेंट जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 29 नंबर में, अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान व्यापार निर्यात कितना बिलियन डॉलर रहा? सही आंसर है 332.8 बिलियन डॉलर, सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 30 नंबर, अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान व्यापार आयात कितना बिलियन डॉलर रहा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी पाँच सौ इक्यावन दशमलव सात बिलियन डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर में है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार जैविक खेती अपनाने वाला दुनिया का पहला राज्य कौन सा है? इसका जो सही आंसर है वह आपका option number, option number B यानी कि सिक्किम जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, संयुक्त राष्ट्र बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार 2005-6 और 2019 से 21 के बीच भारत के कितने लोग गरीबी के बाहर आए हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 41 करोड़ लोग। 41 करोड़ इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, वित्त मंत्रालय के वर्तमान में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है जिनके देखरेख में आर्थिक समीक्षा तैयार हुआ? इसका सही answer option number A V Anant Nageswaran. V Anant Nageswaran जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, क्वेश्चन नंबर 34 में है आर्थिक समीक्षा 2022-23 में वर्णित वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ये जारी किया गया है आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। अगला क्वेश्चन है 35 नंबर की आर्थिक समीक्षा में विभिन्न देशों का नेट जीरो उत्सर्जन का लक्ष्य वर्णित है, जिसमें अमेरिका ब्रिटेन का लक्ष्य वर्ष क्या है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2050। 2050 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 36 नंबर में है कि आर्थिक समीक्षा में उल्लेखित लाइफ का पूर्ण रूप क्या है? इसका जो सही आंसर है वह है आपका option number C life, life style for environment यानी कि पर्यावरण के लिए जीवन शैली, यही इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, क्वेश्चन नंबर सैंतीस में है आर्थिक समीक्षा के अनुसार आरबीआई ने पूरे वर्ष पॉलिसी रेपो दर में कितना आधार अंकों की वृद्धि की? तो इसका सही आंसर है 225। 225 इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में है वित्त वर्ष 2022-23 के लिए मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि पर विचार करें। तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक और दो, एक और दो जो है दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty nine. Question number thirty nine में दिया हुआ है आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार निम्न कथनों पर विचार करें। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केवल एक। केवल एक में है कि भारत का ई कॉमर्स बाजार 2025 तक 18% बढ़ने की संभावना है। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40 की आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन से भारत किस वर्ष तक ऊर्जा के मामले में आत्मनिर्भर हो जाएगा? सही आंसर है 2047 तक जो है भारत आत्मनिर्भर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41 कि आर्थिक समीक्षा में उल्लेखित शब्द जे ए एम का पूर्ण रूप क्या है? तो उसका जो पूर्ण रूप है वो है जन धन आधार मोबाइल। जन धन आधार मोबाइल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीस नंबर की आर्थिक समीक्षा में वर्णित मुद्रास्फीति दर पर विचार करें। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, केवल दो, यानी कि अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित मुद्रास्फीति 11.5% अनुमानित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43 कि नवंबर 2022 तक भारत में कुल टेलीफोन उपभोक्ताओं की संख्या कितनी थी? टेलीफोन उपभोक्ताओं की संख्या कितनी थी? तो सही आंसर है 117 करोड़। 117 करोड़ इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 44 नंबर है, वित्त वर्ष 2022-23 में औद्योगिक क्षेत्र का सकल मूल्यवर्धन जी वी ए कितना प्रतिशत बढ़ा? तो वो है आपका 3.7%। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, वित्त वर्ष 2022-23 में स्वास्थ्य क्षेत्र पर बजट का खर्च जीडीपी का कितना प्रतिशत रहा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 2.1%। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर छियालीस। क्वेश्चन नंबर छियालीस में है आर्थिक समीक्षा के अनुसार फार्मा उद्योग में एफडीआई प्रवाह 2019 की तुलना में 2022 में कितना गुना बढ़ा? तो वो है आपका चार गुना। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर में मेक इन इंडिया 2.0 में कुल 27 क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है, साथ साथ इसके कितने उप क्षेत्रों के विकास को भी बढ़ावा दिया जाएगा? सही आंसर है 24। 24 इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार जुलाई 2021 में कौन सा नया मंत्रालय सहकार से समृद्धि विजन को साकार करने के लिए लाई गई है? तो सही आंसर है ए सहकारिता मंत्रालय। सहकारिता मंत्रालय इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनचास, आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में औसत जीएसटी संग्रह कितना करोड़ था?
सही आंसर हो जाएगा एक दशमलव चार नौ करोड़, एक दशमलव चार नौ करोड़ इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब आइए हम लोग इस Practice सेट यानी कि बारहवां नंबर जो इसका Practice सेट है और इस Eduteria current affairs अर्द्धवार्षिकी का जो एमसीक्यूज के रूप में टोटल बारह सेट है, उस बारहवां सेट का लास्ट क्वेश्चन है पचासवां नंबर कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार 2015 से 2021 के दौरान ग्रामीण इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? सही आंसर हो जाएगा इसका 200 परसेंट, दो सौ प्रतिशत इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था Practice सेट नंबर 11 और 12 का टोटल 100 क्वेश्चन। उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे, लगे होंगे, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है काफ़ी बढ़िया लेवल का क्वेश्चन था और आने वाले अपकमिंग जितने भी एग्जाम होंगे, चाहे वो स्टेट पीसीएस का हो, स्टेट दरोगा का हो, या फिर एसएससी की अगर बात की जाए एसएससी सीजीएल हो या सीपीओ हो, सीएचएसएल हो, सबके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे telegram channel से जुड़ जाइए, वहां आपको इसका टिक लगा हुआ आंसर के साथ जो है इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए फिर इसी के साथ हम लोग अगले वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।